अगर आप भी खुजली से परेशान होकर थक चुके हैं, बहुत से उपाय करके थक चुके हैं लेकिन सही नहीं हो रहा है, तो एक बार इस नुस्खे को भी आजमा के देखिए। ज़रूर से आपके दाद खाज खुजली, जैसी भी खुजली हो, जैसे भी दांत खाज हो, एकदम जड़ से ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि दांत खाज खुजली इन्फेक्शन से ही होता है और ऐसे में अगर आप उपाय नहीं कर रहे हैं, इन्फेक्शन बढ़ता ही जा रहा है, तो ये गलत हो रहा है। देखिए दाद होता क्या है, दाद त्वचा की ऊपरी परत पर होता है और ये फैलता भी बहुत तेज है। इसका इन्फेक्शन बहुत तेज होता है। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को होना या मौसम के बदलते होना, जैसे ही मौसम बदलता है जिसको इन्फेक्शन रहता है, सेंसिटिव स्किन रहता है, उसको भी बहुत तेज होता है। जैसे पसीने या गंदगी से बहुत तेज होता है। और दांत खाज में खुजली भी होने लगती है और जब खुजली होने लगती है, जब खुजली करने लगते हैं तो खुजली से ये इन्फेक्शन और तेज बढ़ता जाता है और तेज बढ़ने लगता है और ऐसे कई तरह की बीमारी बढ़ती ही जाती है। अगर आप इसका सही समय पे इलाज नहीं किए तो ये खुजली एक्जिमा का रूप ले लेता है। ये खुजली एक्जिमा की जैसे दिखने लगता है और ये काफ़ी लंबे समय तक, काफ़ी इलाज के बाद भी सही नहीं होता है। तो इसे नज़रअंदाज बिल्कुल मत करिए। जैसे भी खुजली है, जैसे भी दांत खाज है, कुछ घरेलू नुस्खे आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैं बता रही हूँ कि ये भी आप जान लीजिए। कभी भी आपको कैसे भी खुजली है, दांत खाज है, तो इस उपाय को आजमाइए और आप भी सही कर लीजिए। तो आइए देखते हैं कि किस उपाय से हम अपने दांत खाज खुजली को सही कर सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं friends. Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, मैं हूं भावना, AyurvedEkVardaan घरेलू नुस्खे में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यूजफुल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन क्लिक कर लीजिए, जिससे कि कोई भी वीडियो आप मिस ना करिए। तो आइए देखते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, कभी-कभी क्या होता है, दांत खाज में इतनी ज़्यादा खुजली होती है, खुजली करते करते हम थक भी जाते हैं और खुजली करते करते खुजली के स्थान में काफ़ी जलन होने लगती है, काफ़ी रेड हो जाता है और हम उस दर्द से परेशान हो जाते हैं। तो कभी-कभी अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो सबसे पहले तुरंत आप एलोवेरा का जेल रखिए। जहाँ भी खुजली हो रही है, खुजली बढ़ती जा रही है, सबसे पहले तो आप एलोवेरा का जेल रखिए। ये सिर्फ इसलिए है कि पहले आपकी खुजली शांत हो जाए।
क्योंकि एलोवेरा जेल इतना ठंडा होता है, अगर घर का है तो भी अच्छा है, बाहर का जो रेडीमेड जेल आ रहा है वो भी अच्छा है, कोई भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं। पहले तो लगा लीजिए, आप देखेंगे तुरंत खुजली शांत हो जाएगी, खुजली बिल्कुल नहीं होगी, बंद हो जाएगी। पहले तो आप इसको रोक लीजिए। उसके बाद इलाज क्या करना है आपको, शरीर में जहाँ भी दाद हुआ हो, जहाँ भी दाद की वजह से खुजली बढ़ती जा रही है, हाथ में, पैर में, जांघ में, बैक में, पीठ में, कहीं भी शरीर के किसी भी अंग में दाद हुआ है, उसकी वजह से खुजली होती जा रही है, तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको लेना है थोड़ी सी पीसी हल्दी, वही पीसी हल्दी जो हम मार्केट से लाते हैं, एकदम नॉर्मल हल्दी, उसमें थोड़ा सा पानी मिलाना है, फिर इसको पेस्ट बनाना है। पानी इतना ही मिलाना है जिससे कि वो एक अच्छे से पेस्ट बन के तैयार हो जाए। फिर उस पेस्ट को दांत की जगह पर रखना है, अप्लाई करना है। अगर हम इसे ऐसे रात में लगाते हैं तो ऐसे ही लगा के छोड़ दीजिए और सुबह उठिए इसको धुल दीजिए। कुछ ही दिन में आप देखेंगे आपका दांत बहुत जल्दी सही हो गया और खुजली तो एकदम शांत हो गई। खुजली का सबसे अच्छा उपाय यही है, एक बार आप आजमा के देखिए। एक और मैं उपाय बताती हूँ आपको, वो होता है टूथपेस्ट। वही टूथपेस्ट जो आप अपने घर में रखे हैं, जो डेली रूटीन में आप यूज करते हैं, नॉर्मल टूथपेस्ट, कोई भी टूथपेस्ट हो, आपको टूथपेस्ट लेना है, उतना ही लेना है जितना आप ब्रश करने में यूज करते हैं, उससे ज़्यादा या कम नहीं, उतना ही लेना है। अब उसमें एक चम्मच नीम का तेल मिला लीजिए। नीम का तेल आसानी से मिल जाता है। फिर उसी में एक पीस, ये देखिए मैंने लिया है ना, एक पीस विटामिन ई की गोली अच्छे से काट के उसको भी मिक्स कर दीजिए और फिर इसका इस तरह का पेस्ट बना लीजिए। ऐसा पेस्ट जब बन जाए तो इस पेस्ट को लगाने से पहले एक काम आपको और करना है, आपको डिटॉल लेना है। डिटॉल से अच्छे से आपको पहले दाद वाले जगह पर क्लीन करना है, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी इन्फेक्शन रहता है, काफ़ी गंदगी रहता है। गंदगी के ऊपर कोई भी दवा कभी नहीं लगाइएगा, वो काम नहीं करेगा, बल्कि वो और इन्फेक्शन करेगा, वो अच्छा नहीं है। तो पहले डेटॉल से या सेवलॉन से अच्छे से क्लीन कर लीजिए। क्लीन करने के बाद हम वो पेस्ट लगाएंगे जो अभी हमने पेस्ट बनाकर तैयार किया। रात को लगाना है, लगा कर सो जाना है, फिर सुबह उठना है, इसको धुल देना है। अगर आप गुनगुने पानी से धुलते हैं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, नहीं तो किसी भी पानी से आप धुल दीजिए। आप कुछ ही दिन में देखेंगे, चार से पाँच दिन में आपको इतना फ़ायदा दिखेगा, बल्कि एक हफ्ते में तो सही भी हो जाता है। तो एक बार आजमा के ज़रूर से देखिए फ्रेंड्स। बस ऐसे ही उपाय को आजमाते रहिए और खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। यूजफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यूजफुल वीडियो देखते रहिए। Thanks for watching my YouTube channel.